वोई मार कुण है तक तक अभी को त्रणी व्लोग कैसे आप लोग आप सब बड़िया हूंगा निल से गाय कि आज तुमारे भाइ ने अपनी ड्ूक धिनदाय रवीड़ कर दी हुए है और जो तुम्हारे बाइने डूक 390 किये ना वह पूरे जैंड के में किसे भी वैसी मोडिफिशन नहीं किया तो आज का व्लॉग करते शुरू और व्लॉग एंड तक जूरूर देखना क्योंगी आज की वीडियों आपको बहुत जाने वाला डूक तो हमने करनी करनी है पहले मीट रखोंगा थीक है तो सिंपली मैंने थोड़े बहुत द्यार दोस्तों को बोला था और लास में इस्टेग्राप पर श्चोरी भी डाल दी तो चलो निकलते हैं से अपनी 10R को मैंने बाहर निकाल दे हुआ और यह लगिए और और बाकी सारे भाई लोग मेरेको मि अगर लगा देंगे तो आपने लिए और वाइं निकल चुका है तो अब भाई सबसे पहले अपने रहे को देखते क्योंकि बढ़नावड मार्या चैन्ज कर वादूंगा फिलाल देख सकते हो यहां पर पैंचर है और यह की साथ दो लगे हुआ है तो फटवाट इकर वाद तो तकि दो तिन दिन हमारे निकल निकल ने डाल देंगे तुम्हारा भाई निकल चुका है तो भाई सहाब वाई ज्यादा नी अराम नाम से वह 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 पागरी आज आतो बहुत मदा आने वाला और वाई बैसादा एक्साइटी डूगी आज वह दिन आई गया मुझे लगता ही निए कि आपने वैसी ड्यूक कभी देखी होगी बाकि आप लोगों को दिखाने का जाधा मन कर रहा है फटाफट भाई रिवील करेंगे मैं पस यही सोच नहीं व्लॉग शूट करो आप लोगों को दिखाऊ लोग यहां पर वहां पर व्लॉग शूट करें थोड़े दिन जम्मू आ रहे हैं इसलिए मैं उनके साथ मिलनी बारा हूं हर वहां नहीं चलो कोई बाद नी उन्हें वीडियो कॉल भी दिखा देंगे तो बाइक हमारी चलीगी वह अंदर तो दोनों को वाश करवाते हैं औ दो तीन रहते हैं उनका वेट हो रहा है तो बाइक भी मारी वाश हो गया और बाइक जो चमक रहा है नेक्स लेवल तो लगवक दस मिनट तक और वेट करो फिर आपको बाइक रिवील होती उदिख जाएगी तो हमारी टैनर भी चमक चुकी है देख रहे हो बाइक क्या चमक अब यह रही अपनी KTM Duke 390 और भाई आपको पहले हैं पहले हिचा लग रही है वह देख रहे हो बस करते हैं अभी अपने सारे बाइलोगों को वीडियो पनाने देते हैं और फिर में आपको दिखाऊंगा सबसे में चीज यह चाह कर रहे हो यह चाह कर रहा हो जबल डिस्क अब हलका सा करते हैं स्टार्ट इसको वह हो साउंड सुन रहे हैं बिना एक्जॉस्ट के आप लोगों को मैं आगे बताओंगा अभी आप लोगों में एक चीज बताने वाला हूं आगे जलके अभी अपने लोग सारे वीडियो बना रहे हैं तो इनको डिस्टब नी करेंगे जैसे कि आप लोगों को मैंने बोला था कि 700 के पर हम अपनी ड्यू को रिवील करेंगे तो काइस फाइलली अपनी ड्यू को रिवील हो चुकिया अब बारी यह के कट करने फटावट के कट करते हैं तो यह देख सकते हो यह रहा मेरा दोस्ट जानू और भाई जानू को जानी थी तो मैंने उसको वीडियो कॉल में दिखा दिया और भाई वह भी बोल रहा है बहुत खतनाग लग रही है इसकते हो फाइनली अपनी दोनों भाई के लग चुकिया और दोनों क्या तबाही लग रही है तो काइस पटापटा के कट करने की बारी है और यह में बंदें जिन्होंने हमारी पूरी बाइक मोडिफाइब अब आपको पिछली वीडियो में बताया हुआ गोलुबे की लोकेशन तो इस वीडियो में बता दूंगा तो जिसने भी ऐसी मोडिफाइब बाइक अगर करवानिया तो वह गोलुबे से करवा देना बोलुबे कर तो गया ना और मेरे सब्सक्राइबर को डिसकाउंट मिले सब्सक्राइबर करते हैं तो अब हम निकाल रहे हैं इसका आपको मेरे सब्सक्राइबर करते हो आपको मिल जाएगा डिसकाउंट ठीक है प्रश्चाइब दूनों और निकलते हैं तो कि रहे हैं हमारी ड्यू क्या लग रही है क्रेजी फाइनली आज हमारी दोनों बैके जाने वाली सिद्रवाले एक प्रद्व मारने वाले हैं ut2020 जाने स्कॉर 40 में व्यासंने तो निकलते हैं है वह बैए-बैए-बैद psych朋友 करने में और यहां से हमें एक राइड मारने वाले हैं और यह हमार सा जा रही है जीन हो सो और भाई अपनी बंबल वियू की याद आगी इसको देखे यह देखो क्रेजी चलती हुई क्या लग रही है नंक अनक भूल गया मेरे अपनी इसके बारे पोस्ती डाली थी काफी लोगों ने सही गैस कर लिया था मैंने अपनी बाई कानाम नाम रखा हुआ और प्रॉपर सूट होता है भाई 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 अब्स मुझे वाला है वस्ट भाई लोगों बहुत जादा मिस्स कर रहा हूं जानू अर्जून इंसेनको तो भाई कोई पाई नहीं यह भी थोड़े खतरनाक तो गाइस कमेंट करके जूरूर दाना की कैसी लेग रिये बाइक यह देखो भाई रेजी वाई रेजी रेजी आपको एप्रापर दीकेस अब भाई क्या है क्या नहीं अभी चलते हैं राइट तो मारते हैं राइट तो मारी निया दो बार भाई इसका टायर स्लिप हुआ है पीछे वाला क्योंकि आपको पता है टायर पीछे वाला खतम हो गया दो बार भाई गाड़ी हिल गई थी इसलिए में ज्यादा लीन नहीं बारूँगा बट भाई क्या मजा आरा बाइक लाने में आज इतना होगा उतना ही करेंगे पर लिमिट में करेंगे जितना अपने हाथ में कंट्रोल है उतना ही करेंगे हूँ ह् जादा बारू जादा करेंगे जिए में जिए ठादा ना जा नए उतना है करेंगे बालादा ब्रने क्या हादा उतना है लड़कियों का रियाक्शन देगा हमने आज इस जगह पे रुक के आपको मैं प्रॉपपर्टिक से बाइक दिखाने वाला हूं का इस देखो यह लगे है हमारी ड्यूग थिनने पहले तो आपको पता होगा एक्सरी किट है यह तो इसके खुद की किट है उसके बाद यह फॉ व्हाइब को स्कुष्च कर नहीं पर चैलिबर को स्पैशली पेंट कर वाइब और यह सबसे मेन बात इस चलिए और और यह ब्रेक यह सुपर भाई की ब्रेक लगी हुए क्योंकि अगर आप डबल डिस लगाते हो ना तो आपको स्टॉक ब्रेक चेंज करने ही पड़ेगा कि आपको Master Slender ही लगवाना पड़ेगा तो कुछ ऐसी लग रहे हैं हमारी बाइक तो कमेंट में जुरूर बता देना कि आपको हमारी बाइक कैसी लगी आगे जाद राजे वह वह